देश की जनता को समभूतित करें सीधे लिए चलते हैं को यह हैं कि मैक्रो प्रानिंग और माइक्रो इंप्लिमेंटेशन जमीन आसमान का अंतर होता है अलग अलग विभागों को पता ही नहीं होता कि कौन सा विभाग कौन सा प्रोजेक कहां शुरू करने की तैरी कर रहा है राज्यों के पांस भी इस तरह की जानकारी एड़वांस में नहीं होती है इस तरह के साइलोस के कारण निर्णे प्रक्रिया भी प्रभावित होती है और बजट की भी बरबादी होती है सबसे बड़ा नुक्सान ये होता है कि शक्ती जूड़ने के बजाए शक्ती मल्टिप्लाइ होने के बजाए शक्ती विभाजित हो जाती है जो हमारे private players है उन्हेंने भी ये ठीक ठीक पता नहीं होता कि बविश में यहां से सड़क गुजरने वाली है या यहां से कैनाल बनने वाली है या यहां कोई power station लगने वाला है इस वज़े से वो भी किसी छेतर को लेकर किसी sector को लेकर बहतर plan नहीं कर पाते हैं का हल PM गति सक्ती नेस्टर प्लान इससे ही निकलेगा जब हम master plan को आधार मना कर चलेंगे तो हमारे resources का भी optimum utilization होगा साथियों हमारे देश में infrastructure का विशे जादातर राजनितिक दलों की प्रात्विक्ता से दूर रहा है यह उनके गोष्णा पत्रभे में भी नजर नहीं आता है अब तो यह स्थित्य आ गई है कि कुछ राजनितिक दल देश के लिए जरूरी infrastructure के निर्मान पर आलोचना करने में गर्व करते हैं जबकि दुनिया में इस स्विक्रत बात है कि सस्टेनेबल डवलप्मेंट के लिए quality infrastructure का निर्मान एक ऐसा रास्ता है जो अनेक आर्थिक गतिविदियों को जन्व देता है बहुत बड़े पैमाने पर रोजगार का निर्मान करता है दैसे skilled manpower के बीना हम किसी खेत्र में आवश्चक प्रणाम नहीं प्राप्त कर सकते वैसे ही बहतर आधुनिक इंस्प्रास्रक्टर के बीना हम चोज तरफा विकास नहीं कर सकते साथियों राज निर्तिक इच्छा सकती की कमी के साथ ही देश के इंस्प्रास्रक्टर डेवलप्मेंट को सबसे ज़्यादा नुक्सान पहुंचाया सरकारी विभागों के बीच आपसी तानमेल की कमी ने आपसी खिंचितान ने राज्यों में भी हमने राज्य सरकारों और स्थानिय निकारों के बीच इस विशे पर तनाव होते देखा है इस वज़ा से जो प्रोजेक्ट देश की एकोनामिक ग्रोथ को बढ़ाने में मददगार होने चाहिए थे वही प्रोजेक्ट देश के विकास के सामने एक दिवार बन जाते हैं समय के साथ बरसों से लटके हुए प्रोजेक्ट अपनी प्रासंगिता अपनी जरुरत भी खो देते हैं मैं जब 2014 में यहां दिल्ली एक नई जिम्मेबारी के साथ आया तो भी ऐसो सेंकडो प्रोजेक्ट से जो दसकों से लटके हुए थे लाखो करोर डुपिये के ऐसे सेंकडो प्रोजेक्ट की मैंने खुद समिक्षा की सरकार के सारे विभागों सारे मंत्रालों को एक प्लेटफॉर्म पर लाकर खड़ा कर दिया सारी रुकावटों को दूर करने का प्रयास किया मुझे संतोस है कि अब सबका ध्यान इस और गया है कि आपसी तालमेल की कमी की वज़से परियोजनाओं में देरी ना हो अब होल अब गवर्मेंट एप्रोच के साथ सरकार की सामुईक शक्ति योजनाओं को पूरा करने में लग रही है इसी वज़से अब दसकों से अधुरी बहुत सारी परियोजनाएं पूरी हो रही है साथ कियों पी-एम गती शक्ति अब ये सुनिस्षित करेगी कि 21 सदी का भारत इंफ्रास्ट्रक्टर प्रोजेक्ट में कोडिनेशन में कमी की वज़से ना पैसे का नुक्सान उठाएं और ना ही समय गवाएं पी-एम गती शक्ति नेश्टनल मास्टर प्लान के तहट रोड से लेकर रेलिवे तक एवियेशन से लेकर के एगरिकल्चर तक विबिन्न मंत्रालोयों को विभाकों को इससे जोड़ा जा रहा है हर बड़े प्रोजेक को हर डिपार्टमेंट को सही जानकारी सतिक जानकारी समय पर मिले इसके लिए टेकनलोजी प्लेटफरम भी तयार किया गया है आज यहां कई राज्य के मुख्यमंत्री और राज्यों के अन्य प्रतिनीदी भी जुड़े हैं मेरा सभी से आगरह है कि जल्द से जल्द आपके राज्य भी पी-म गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लांट से जूड़कर अपने राज्य की योजनाओं को गति दे इससे राज्य के लोगों का भी बहुत लाब होगा साथियों पी-म गतिशक्ती मास्टर प्लांट सरकारी प्रोसेस और उससे जुड़े अलग-अलग स्टेकॉलर्स को तो एक साथ लाता ही है ये ट्रांस्पोर्टेशन के अलग-अलग बोर्ट्स को आपस में जोडने में भी मदद करता है ये हॉलिस्टिक गवर्नेंस का विस्तार है अब जैसे गरीबों के गर से जुड़ी योजरा में सिर्फ चार दिवारी नहीं बनाई जाती है बलकि उसमें टॉयलेट बिजली पानी गैस कनेक्शन भी साथ ही आता है ठीक बैसा ही वीजन इसमें इंफ्रास्ट्रक्टर के लिए भी है अतीत में हमने देखा है कि उद्योगों के लिए स्पेशल जोन का एलान तो किया जाता था लेकिन वहां तक कनेक्टिविटी या फिर बिजली पानी टेलीकॉम पहुँचाने में गंबिरता नहीं दिखाई जाती थी साथियों ये भी बहुत सामाने बात थी कि जहां सबसे ज़्यादा माइनिंग का काम होता है वहां रेल कनेक्टिविटी नहीं होती थी हम सभी ने ये भी देखा है कि कहीं पॉर्ट होते थे तो पॉर्ट को सहर से कनेक्ट करने के लिए रेल या रोड की सुविधाओं का अभाव होता था ऐसी ही वज़ों से भारत में प्रोड़क्शन कॉस बढ़ती रही है हमारे एक्सपोर्ट की कॉस बढ़ती रही है हमारा logistic cost बहुत ज़्यादा रहा है निशित तोर पर ये आत्म निर्बर भारत के निर्मान में बहुत बड़ी रुकावट है एक study है कि भारत में logistic cost GDP का करीब करीब 13% है 13% है दुनिया के बड़े देज़ों में ऐसी स्थिती नहीं है ज़्यादा logistic cost की वज़े से भारत के एक्सपोर्ट की competitive नेज बहुत कम हो जाती है जहां production हो रहा है वहां से port तक पहुँचाने का जो खर्च है उस पर ही भारत के एक्सपोर्टर्स को लाखों करोड रुपिये खर्च करने पड़ते हैं इस वज़े से उनके product की किमत भी बेतहा सा बढ़ जाती है उनका product दूसरे देशों के मुकाबले बहुत महंगा हो जाता है एगरिकल्स के छेतन में भी इस वज़े से हमारे किसानों को बहुत ज़्यादा नुक्सान उठाना पड़ता है इसलिए आज समय की माग है कि भारत में seamless connectivity बढ़े last mile connectivity और मजबूत हो इसलिए ये PM गतिशक्ती National Master Plan बहुत बड़ा और बहुती महत्वपून कदम है इस दिशा में आगे जाने बढ़ने पर हर प्रकार का infrastructure दूसरे infrastructure को support करेगा उसका पूरक बनेगा और मैं समझता हूं हर कारण हर stakeholder को भी हर ज्यादा और ज्यादा उच्छाते इससे जुनने की प्रेणा मिरेगी झाल झाल मिरेगी झाल प्रमी